तो अब हमारे पास एक क्वेश्चन है square root of decimal number, दशमलव संख्याओं का वर्गमूल निकालना है हमें बाय डिवीजन मेथड, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या है, हमारे पास नंबर दिया गया है 7.29। अब कोई भी नंबर है दशमलव में और उसका हमें क्या निकालना है, square root निकालना है, वर्गमूल निकालना है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इधर से पहले पेयर बनाने पड़ेंगे। तो एक पेयर ये बन गया और इधर से हम पेयर बनाएंगे तो एक ही डिजिट है तो एक हम जीरो ले लेंगे, ये बन गया हमारा दूसरा पेयर, ठीक है। तो ये लेफ्ट साइड वाला पेयर है और ये राइट साइड वाला पेयर है। अब हम लेफ्ट साइड से शुरू करेंगे तो देखेंगे कि ये जो सेवन है ये किसके स्क्वायर में आता है। तो अगर आप ध्यान से देखो तो one square one, two square four, three square nine, तो इससे तो ज़्यादा हो जा रहा है, मतलब यहाँ पर आएगा, यानी कि टू के स्क्वायर में। तो जो स्क्वायर होता है उसको आपको इसके नीचे लिखना होता है और जो नंबर होता है उसको आपको पहले तो यहाँ पे लिखना होगा, फिर यहाँ पे लिखना होगा, और जो कोशिएंट है उसको यहाँ पर ऐड भी करना होगा, ठीक है। ये जो कोशिएंट है इसको यहाँ पर ऐड भी करना होता है। अब आप इसको इससे माइनस कर दीजिए तो सेवन माइनस फोर बचेगा कितना, थ्री। और ये अगला पेयर जो है पूरा पेयर लिखना है, यानी कि 29 हम पूरा लिखेंगे, ऐसा नहीं करेंगे कि टू लिख देंगे नाइन को बाद में लिखेंगे, 29 दोनों साथ में लिखेंगे क्योंकि पूरा पेयर लिखना पड़ता है। अब यहाँ पे इसको ऐड करेंगे तो ऐड करके हम इस प्रकार से लिखेंगे कि पहले एक स्पेस ऐसे लेफ्ट कर देंगे, टू प्लस टू कितना होगा, फोर। अब इस फोर के बगल में हमें कोई ऐसा नंबर लिखना है और उसी से मल्टीप्लाई करना है कि इसके या तो इक्वल आ जाए और या तो लेस देन आ जाए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखो इसका टेबल इतनी बार पढ़ने की कोशिश करेंगे तो फोर एट जा कितना होगा, थर्टी टू। तो हम एक बार एट रख के चेक कर लेंगे और एक बार सेवन रख के चेक कर लेंगे। तो मान लो हम फोर के बगल में यहाँ पर सेवन लिखते हैं और सेवन से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आंसर आएगा, सेवन सेवन जा forty nine, four carry, seven eight जा twenty eight plus four thirty two, ठीक है। सेवन जा ले जाने पर यह पूरा पूरा इक्वल आ जा रहा है। तो यहाँ पर लिखेंगे हम सेवन और यहाँ पर राइट करेंगे हम थ्री ट्वेंटी नाइन और ये वाला जो नंबर है इसको लिखेंगे हम यहाँ पर। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो 29 हमने लिखा उसके पहले यहाँ पर डेसिमल है, तो सबसे पहले यहाँ पर हमें डेसिमल लगाना पड़ेगा, दशमलव लगाना पड़ेगा और फिर ये वाला सेवन हमको राइट करना पड़ेगा। तो इस प्रकार से इस स्टेप में जो हमारा रिमाइंडर है वो जीरो हो जाएगा। तो जिस स्टेप में हमारा रिमाइंडर जीरो होता है उस स्टेप में क्वाशिएंट ही हमारा square root होता है, यानी कि ये वाला हमारा क्या होता है, square root होता है। तो यहाँ पर इसका आंसर राइट करेंगे, square root of 7.29 is equal to 2.7। तो ये हमारा आंसर हुआ, ठीक है। Square root of 7.29 कितना आया, 2.7। तो इसको आप राइट डाउन कर लीजिए। उम्मीद करता हूँ कि इस video में आप लोगों को समझा पाया हूँ। अगर ये video आप लोगों को अच्छा लगा है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।